Australia Schooling Visa की बात करेंगे तो पहले भी हमने चाहे इस टॉपिक पर कई सारी वीडियोस बनाई हैं, लेकिन कई तरह के सवाल भी हमारे पास पहुंचते ही रहते हैं, क्योंकि Australia study visa की बात करें तो थोड़ा स्ट्रिक्ट ज़रूर नज़र आता है ऑस्ट्रेलिया इस Australia study visa में। लेकिन अगर हम बात Australia Schooling Visa की करें तो अच्छी प्रोफाइल और सही ढंग से अगर हमने पूरी फाइल पर काम किया है तो visa बहुत अच्छी रेशो में नज़र भी आ रहे हैं Australia Schooling Visa पर। तो इसी में हम और डिटेल में कई तरह की बातें आपको आज की वीडियो के ज़रिए ज़रूर बताएंगे, कई तरह की इन्फॉर्मेशन रहेगी आज की वीडियो में। स्वागत है आप सभी का, मैं हूं हरजोत कौर और Australia Schooling Visa को लेकर ये ढेर सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। Navigators Overseas से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार।
तो आ, मैं सभी को बता दूं कि जो Navigators Overseas है वो विक्टोरिया गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त कंपनी है, जहां कि आप Australia Schooling Visa इनके थ्रू लगवा सकते हैं। तो मैम, मैं ज़रूर जानना चाहूँगी आपसे, अगर हम Australia Schooling Visa की बात करें आज के टाइम में किस तरह से देखा जा सकता है इस कैटेगरी को, क्योंकि जो Study visa है उसमें काफ़ी टफ चीज़ें ज़रूर नज़र आ रही हैं और कहीं ना कहीं पेरेंट्स भी अब ये मन ज़रूर बनाते दिख रहे हैं, क्योंकि स्टूडेंट अगर सोच रहा है, पेरेंट्स भी चाहते हैं हमारा बच्चा कल को ऑस्ट्रेलिया जाए, तो पेरेंट्स सोचते हैं क्यों ना आज ही हम Australia Schooling Visa के बारे में जानकारी लें। अगर हमारा बच्चे हमारे बच्चे की प्रोफाइल और उनके फाइनेंशियल्स या उनकी आईटीआर सूटेबल है तो वो अभी अप्लाई कर सके। लेकिन किन किन बातों का ध्यान पेरेंट्स को अभी ज़रूर रखना है अगर उन्होंने Australia Schooling Visa के लिए अपने बच्चे की फाइल लगानी है?
देखो हरजोत, अगर ऑस्ट्रेलिया Schooling Visa के लिए स्टूडेंट ने जाना है, एक तो हम जो है विक्टोरिया गवर्नमेंट से अथॉराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव हैं, तो that means Victoria में जितने स्कूल्स हैं, Victoria is a state, Melbourne जिसका मेन आ जाता है सिटी, तो विक्टोरिया में जितने स्टेट हैं तो वो सारे ही जो हैं आ, मतलब जो सारे स्कूल्स में हम स्टूडेंट्स भेज सकते हैं।
जी। जी।
अब इसका प्लस पॉइंट क्या है कि सबसे ज़्यादा visa जो पीछे देखने को मिला है वो स्कूलिंग visa में मिला है।
जी।
जब देखो कि इतनी स्ट्रिक्टनेस है कि जो बाकी जगह visa में, लेकिन स्कूलिंग visa सबसे ज़्यादा आया है। और इसमें बेनिफिट क्या है कि पेरेंट्स साथ में जा सकते हैं। तो मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ मदर को कि मदर जो है बच्चे को जो है एक केयर टेकर है।
बिल्कुल।
अगर हम लोकल स्पॉन्सर वहाँ का लगाते हैं उसका एक लंबा पीसीसी लेने का एक टाइम फ्रेम बहुत होता है, तो बेटर है मदर जो है साथ चली जाए।
और अगर नहीं साथ जाना चाहते तो लोकल स्पॉन्सर उनकी स्पॉन्सरशिप ले दें, क्योंकि अंडर 18 बच्चों की जो है गार्जियनशिप चाहिए होती है स्कूलिंग visa में, उसके बिना वो जा नहीं सकते। और अगर फादर जाना चाहता है तो वो बाद में टूरिस्ट visa पे उसको एकम्पनी करके उनकी सेटलमेंट करके आ सकते हैं, जो मेरा काम करने का तरीका है।
जी।
एंड visa उसमें बहुत ज़्यादा आ रहा है। आप आप ये देखो कि बाकी जैसे ट्वेल्थ के बाद बच्चा जाता है यूनिवर्सिटी में या उनको visa के इस टाइम दिक्कत आ रही है, तो हमने क्या फिफ्थ से लेके इलेवन तक के बच्चों का study visa सक्सेसफुली लगवाया। अब मान लो बच्चे ने टेंथ के बाद इलेवेंथ में वहाँ गया या ट्वेल्थ क्लास में गया, तो उसने एक या दो साल स्कूल में पढ़ा, उसके बाद यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब बेनिफिट क्या होगा स्कूलिंग visa के बच्चे को कि उसने स्कूल में थोड़ा भी अच्छा परफॉर्म किया है तो यहाँ से बच्चा बहुत ज़्यादा फीस दे के जा रहा है, वहाँ हो सकता है उसको स्कॉलरशिप बहुत ज़्यादा मिल जाए, क्योंकि उस टाइम तक वहाँ वो लोकल स्टूडेंट है, वहाँ की ऑस्ट्रेलिया की उसने एजुकेशन ली है, उसको ऑस्ट्रेलियन एजुकेशन का पता है, तो नेचुरल है कि उसका जो है अगर उसने थोड़ा भी ठीक परफॉर्म किया है तो उसको वहाँ की अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा, जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं, एंड उसको फ़ीस कम देनी पड़ेगी। दूसरा, उसके पेरेंट्स को भी जाने का मौका मिल गया है और बच्चे ने जो वहाँ का एक कल्चर पहले ही एक्सपीरियंस कर लिया बाद की जगह, तो उसकी जो एडेप्टेबिलिटी है, जो एक क्लास में बाकी इतने सारे कल्चर के बच्चों के साथ बैठ के और जो नया सीखना है वो उसको बहुत जल्दी मिल गया।
जी। हम्म। जी, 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 बिल्कुल। तो मैम अगर अ, कोई मन बना रहे हैं पेरेंट्स के, उनके उन्होंने अपने बच्चे के लिए अप्लाई करना है Australia Schooling Visa के लिए, तो राइट टाइम क्या इसमें भी इनटेक्स होते हैं, तो कब अ, पूरे प्रॉपरली सही प्रोसेस के साथ अप्लाई कर देना चाहिए?
जो प्रॉपर इनटेक है वो जुलाई है, तो this is the right time.
ओके।
जो भी पेरेंट्स अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ बच्चों के एग्ज़ाम आ रहे हैं, तो आप प्रेडिक्टिव मार्क्स का लेके प्रेडिक्टिव स्कोर मिल जाता है जो बच्चे का एग्ज़ाम चल रहा है, तो लास्ट थ्री इयर्स की मार्कशीट लगती हैं बच्चे की, तो लास्ट थ्री ईयर की मार्कशीट्स के साथ आप एडमिशन अभी अप्लाई कर सकते हैं। This is the very right time July intake के लिए, उसके बाद आपका लेट हो जाएगा सारा इनटेक।
जी, चलिए ठीक है। तो और भी कोई सवाल हो तो ज़रूर जो नंबर डिस्प्ले है Navigators Overseas का, इस नंबर पे कॉल करके और जानकारी ज़रूर ली जा सकती है Australia Schooling Visa को लेकर। अ, हम नहीं चाहते कि आपके मन में कोई डाउट रहे, इसीलिए हमने अपनी तरफ से कोशिश किया, मैम ने पूरी डिटेल आपके साथ शेयर ज़रूर की है, लेकिन फिर भी अगर आप अपनी प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली, अपने बच्चे की प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली कुछ चीज़ों को और समझना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या फिर Navigators Overseas के ऑफिस विजिट कीजिए, या फिर इनके व्हाट्सएप नंबर पर भी Documents आप शेयर कर सकते हैं ताकि असेसमेंट की जा सके और टाइमली आपको अप्लाई करने के लिए पूरी जानकारी दी जा सके। बहुत बहुत thanks ma'am. Australia schooling visa को लेकर कई सारे पॉइंट्स आपने आज इस वीडियो के ज़रिए शेयर किए हैं। आगे भी इसी तरह से हम और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.